असलालेकॉम कैसे हैं आप सब आज हम बनाएंगे आलू का रायता बिलकुल इजी है और कोई इसमें ज्यादा चीजे नहीं हैं तो चले आएं इन चीजों को वाइल होने के लिए रखते हैं और कुछ चीजों की हम कटिंग करते हैं अच्छा ये मैंने ना बीच में धनिया हरी मिर्शी और थोड़ा सा नमस अच्छा इसमें मैं डालूंगी पुदीना सुका कर रखा है कि बात दफा होता है कि पुदीना नहीं मिल जागा तो हम ये स्टोर इस तरह कर सकते हैं सुका कर सकते हैं तो ये मैं रखा हुआ था इसमें हम लिगोंने पीस लेने अब ब्लेंडर पीस लेकिन अक्सर आपने देखा होगा कि मैं ज्यादा तर पुंडी में पीस लें पारिक धनिया पुदीना और हरी मिर्ची ये मैंने बिलकुल अच्छी तरह से कुंडी में बिलकुल रगड लेने बारिक पीस लिए अब हम खीरा और टिमाटर की कटिंग कर लेंगे साथ प्यास की दो अदर आलू मैंने बॉयल करके रखे हैं अब इनके क्यूब्स हमने चोटे-चोटे काट लेने हैं आलू का साइज ज्यादा बड़ा ना हो क्यूंकि रायता हम किसी भी चीज के साथ इस्तमाल कर सकते हैं चावलों के साथ परियानी के साथ सालन के साथ और तो औ जैसे आजकर गर्मियों का टाइम है और कुछ नहीं किस कोई चीज हमें पसंद तो हम ये आलू के रायते के साथ दोपैट में रोटी या नान चपाती कुछ भी उसके साथ ये बहुत अच्छा लगता है इस तरह से आपने काट लें ये आलू हमें काट लें साथ ही इसमें है है और अगर रायते में प्यास नहाँ तो राइधा दूरा लगते हैं लिए आज तिमाटर इसमें ढूर कर गोदने आज हुआ है आद ये जो हम ने पिर्ष बनाके रखे थी द्धनिया पुदी ना हरे मिर्शिक इसमें ये दैन बीना यख ठंडा होो प्रेजर में आप र जादा खटा देह नहीं यह हमने जैसे जैसे राइता बन रहा है आप मेरे चैनल पर लाइक और सब्सक्राइब करते हैं जब तक हमारा यह राइता तेयार होगा यह बाउल में जाए जिसमें सारी चीज़ें डाली थी इसमें यह देहीं जो मैंने अच्छी तरह से कुंडी में में मैक्स कर लियें अच्छा यह कुंडी को भी साफ कर जो बीच में डॉल लिए इनको मैक्स कर लेंगे अच्छा इसमें एक सबसे में चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँ की यह जो डालना जिसकी वज़ा से इसमें आएगा और नहीं हमारी काली मिर्च यह देखें काली मिर्च पाउडर ज़रा सा आपने इस दें डाले है त्रिक इससे बहुत अच्छा फ्लैवर से आ जाता है और यह कुटा हुआ धनिया से ही और इसको आप निट्स कर लेंगे आप हमें से सर्फ करने के लिए प्लेट में या किसी बाउल में आप डाल सकते हैं यह हमारा आलू का रहता जी तैयार हो गया है यह उपर आपने धनिया थोड़ा सा डाल देना है सही है लेकिन इसको मिक्स कर लें जब दक आप इसे मिक्स नहीं करेंगे तो इसकी खुश्पून नहीं आएगी ना आप भी जरूर इसे ट्राइब करें अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल पे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें बाल आइकन का बटन तबाना ना भूला करें झाल